कईवार हमसे इंटर्व्यू में पूछा जाता है कि AC और DC में क्या अंतर है तो आज़गी इस वीडियो के माद्यम से सबसे पहले तो उधारनों के साथ हमें इस बात को जानेंगे कि आकर AC और DC में क्या अंतर है और यदि इंटर्व्यू में ये बात पूची जाती है कि आकिर AC और DC में क्या अंतर है तब आपको क्या जवब देना है वो भी मैं आपको बताऊंगा तो चलिए जानते हैं ना सबसे पहले बात करेंगे AC के बारे में तो जो हमारे पास AC होती है वो हमारे पास फेज और होते हैं तो DC में तो कोई भी फेज नहीं होता है DC के ओल पलस और माइनस के रूम में ही होती है और यदि हम बात करें फेज की तो फेज के अंदर पलस और माइनस दोनों ही होते हैं यानि कि जो AC के अंदर फेज होता है वो कुछ समय के लिए तो पलस होता है और कुछ समय के समझने के लिए हमें frequency के बारे में जानकारी होना बेहत जरूरी है तो अब समझते हैं frequency यानि आविर्ति के माद्यम से तो मान लीजिए कि ये कोई गाड़ी का टायर है और ये यहां पर घूम रहा है तो ये जो टायर है वो एक सेकंड में कितनी बार घूम रहा है या फिर एक सेकंड में कितने चक्र लगा रहा है यही कहलाएगी इसकी frequency अब यदि ये टायर एक सेकंड में चार बार घूम रहा है तो इसकी frequency हो जाएगी चार हर्ज ठीक इसी परकार जो हमारे पास AC होती है इन बाइसाब के अंदर भी frequency होती है जो कि हमारे भारत इसमें 50 अर्ज रखी गई है अब यदि हम AC की वेब भूम को देखें तो AC कुछ इस तरीके की टेड़ी मेड़ी चाल में आगे वड़ती है और यहां से लेकर यहां तक AC अपना एक चक्र पूरा करती है इस सुने रेका से उपर वाला भाग पलस माना जाता है और इस सुने रेका से नीचे वाला भाग माइनस माना जाता है तो 50 अर्ज frequency का मतलब है जो हमारे पास AC होती है वो एक सेकंड के अंदर इस तरीके के 50 चक्र पूरा करती है या फिर यहों कहें कि AC एक सेकंड में 50 बार तो पलस होती है और 50 बार माइनस भी होती है अब यदि इस चीज को थोड़ी आसानी के साथ समझे तो मान लीजिए कि यह कोई बल्व है अब यदि इसे AC से जोड़ दिया जाए तो यह बल्व यहाँ पर जलने लगेगा लेकिन अब सुनो games नियूज होता क्या है की जब यह बल्व जलता है तो हमें यह बल्व लगातर जलता हुआ दिखाई देता है जबकि हाकिकत यह है की यह बल्व लगातर जलता ही नहीं है 50 अर्ज फ्रेक्वेंसी का मतलब है कि ये बल्ब एक सेकिंड में 50 बार तो जलता है और 50 बार बंद भी होता है लेकिन ये जो किरिया है वो इतनी तेज़ी से होती है और इतने कम समय में होती है कि हमें अपनी आखों से दिखाही नहीं देती है अब यदि बात की जाए DC के बारे में तो DC वेचारी बिना अपनी दिशा में परिवर्तन किये एक सीधी रेका के रूम में आगे बढ़ती है इसका मतलब यह है कि DC की कोई wave form नहीं होती है और यही कारण है कि जो मरफास DC होती है उसके अंदर frequency नहीं होती है अब समझते हैं power factor के माद्यम से यदि आप electrical field से हो तो आपको power factor के बारे में जनकरी होना वेच जरूरी है तो मान लीजिए कि यह कोई तार का टुकड़ा है तो जब इसमें से धारा चलती है तो उस टाइम इसमें से voltage भी चल रहा होता है किसी भी चालक में धारा और voltage कुछ इस तरीके से आगे बढ़ती है इन जगाएं पर धारा और voltage का मान अदिक्तम होता है अब ध्यान देने वाली बाती है कि जब धारा अपने सुन्य मान पर पहुँच रखी है उस टाइम voltage अपने अधिक्तम मान पर पहुँच रखा है और जब धारा अपने अधिकता मान पर पहुंच रखी है उस टाइम इन बाई साब का मान सुन्य है तो कुल मिला कर यदि देखें तो इन दोनों के वीच कुछ ना कुछ अंतर आ गया है इसी अंतर को कहा जाता है पावर फेक्टर अब क्योंकि जो हमारे पास AC होती है उसके अ गलाग होता है अब यदि बात की जाए DC की तो DC के अंदर कोई भी फिरक्वेंसी नहीं होती है और यही कारण है कि DC के अंदर पावर फेक्टर भी नहीं होता है क्योंकि DC के अंदर फिरक्वेंसी ही नहीं होती है और यही कारण है कि इसकी वेब फॉम भी नहीं होती है और इ इसे store किया जा सकता है AC को भी यदि store करना है तो इसके लिए AC पहले DC में बदलना पड़ेगा तो कुल मिला कर यदि देखा जाये तो केवल DC को ही store किया जा सकता है तो आप यदि इंटरिव्यू में पूचा जाता है कि AC और DC में किया अंतर है तो वहाँ पर तो इतना लंबा चोड़ा जबाब नहीं दिया जा सकता है वहाँ पर हम यह कहेंगे कि जो हमारे पास AC होती है वो अपनी दिसा लगातर बदलती रहती है जबकि जो DC होती है उसकी दिसा और मान दोनों समय के साथ इस्थिर रहते हैं AC के अंदर फिर्क्वेंसी होती है जिसका मान हमारे देश में 50-60 रखा गया है जबकि जो DC होती है उसके अंदर कोई भी फिर्क्वेंसी नहीं होती है AC में पावर फेक्टर भी होता है जिसका मान अलग अलग परिपत में अलग अलग होता है जबकि जो हमारे पास DC होती है उसके अंदर कोई भी power factor नहीं होता है AC को store नहीं किया जा सकता जबकि DC को store किया जा सकता है AC हमारे पास phase और neutral के रूम में होती है जबकि जो DC होती है वो plus और minus के रूम में होती है तो उमीद करते हैं कि अब आप समझ गई होंगे कि AC और DC में क्या अंतर है तो दोस्तों उमीद करते हैं कि ये वीडियो आपको कापी पसंद आये होगा और आपके लिए फायदे मन भी सावित होगा